तुडेः विशलान लेसल नमबर 4 टिक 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 पार्ट सेकेंड लेट्स बिगीन लेट्स बिगीन और जलदी अंधिरा हो जाता है चार बजे ही वहाँ पर अंधिरा हो जाता है यहाँ पर आपको देखना है कि minute hand है वो कितना move किया हुआ है तो minute hand कैसा होता है जो बतला सा and long होता है वो minute hand होता है तो यहाँ पर 3 hour and 35 minute hand है minute hand है वो यहाँ पर 35 पर है और यहाँ पर 3 hour and 10 पर minute hand है वो यहाँ पर कितनी minute hand हुई यहाँ पर 35 पर था यहां पर 35 के बाएः ओर यहां पर थोड़ा ही मू किया है मिनी टेन ने तो वो 10 पर आ गया जह 1 से कितना वह उसने मिनी टेन मू किया किया यहां पर 5, 10 और 15 यहां पर जा कि यह पर रुका है यहांनि कि 7 के बाद 3 more number चला है आगे minute तो 5 minutes, 10 minutes and 15 minutes आगे चला है यहाँ पर second one में भी 3 hours and 40 minutes पर है तो 40 minutes पर यहाँ पर है और यहाँ पर 12 minutes and पहुँच गया है और यहाँ पर 8 पर था तो वो कितना चला है आगे 5, 10, 15 and 20 यहाँ मतलब कि वो 20 minutes आगे चला है यहाँ पर 8 यहाँ पर 1 पर है mini 10 और यहाँ पर 3 पर आगया है mini 10 तो 1 से 3 पर कितनी minute की दुरी पर यहाँ पर 5 और 10 minutes यहाँ पर 1 पर तो था ही वो mini 10 वो 1 से 3 पर आया यहाँ कि 5 and 10 यहाँ कि 10 minutes वो आगे चला है यहाँ पर जो mini 10 वो 2 पर है यहाँ कि 10 minutes पर है उसके बाद उसने move किया है directly 9 पर तो 2 के बाद हम count करेगे 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 यानि कि 9 पर आकर वापिस वो रुका है तो कितनी हुई 35 minutes draw where the hands will be यहाँ पर आपको draw करना है minutes and and overhand दोनों को तो 20 minutes after 6 o'clock तो 6 o'clock के वो overhand है and minutes से वो 20 तो overhand है वो small होता है and thick होता है तो overhand है वो 6 तो यहाँ पर 6 पर overhand आएगा और 20 minutes यहाँ पर होती है यह 5 minutes 10, 15 and 20 तो 4 पर आपका minutes and आएगा जो long होगा और thin होगा second one 30 minutes after 8 o'clock तो 8 पर overhand होगा and 30 minutes कहाँ पर होती है 1 पर 5, 2 पर 10, 3 पर 15, 4 पर 20, 5 पर 25 and 6 पर 30 minutes तो minute hand आपका 6 पर होगा 10 minutes after 7 o'clock तो 7 o'clock है वहाँ पर आपका overhand होगा and 10 minutes 1 पर 5 minute and 2 पर 10 minutes होती है तो वहाँ पर आपका minutes hand होगा 15 minutes after 5 o'clock तो 15 minutes से वहाँ पर आपका minute hand and 5 o'clock पर आपका overhand तो 5 o'clock कहाँ पर यहाँ पर है तो वहाँ पर आपका overhand जो थीक होगा और short होगा जो थीक होगा और short होगा और 15 minutes यहाँ पर होती है 1, 2, 3 पर 15 minutes तो वहाँ पर आपका minute sound होगा वो long होगा और thin होगा How long does your school assembly tag? आपके school में जब prayer start होती है उसमें कितना time लगता है? 30 minutes का तो मैंने यहाँ पर लिख डाला 30 minutes How long is your lunch break? आपका lunch break पढ़ता होगा जो recess वो कितनी minutes का होगा? 30 minutes का तो मैंने यहाँ पर लिखा है 30 minutes How long is your games period? आपके जो grams के period होते हैं खेलने के periods वो कितनी minutes का हो सकता है? 40 minutes का It is the same as all the other periods वो दूसरे periods होते हैं क्या उसके जैसे ही same होते हैं? Yes उसके जैसे ही same होते हैं उसके time के जैसे ही same होते हैं Games period and lunch break same very short आरंद है यह आपको पूछ रहे हैं क्या आपका 30 minutes का ही होता है and games का period भी 40 minutes तक का ही होता है How many minutes can this activity take? Make a guess and check at home आपको guess लगा कर activity में कितना time लगता है? वो time आपको यहाँ पर लिखना है तो first one picture दिखा है आपको boiling 1 liter milk boiling यानि कि water को ऐसे आप यहाँ पर गरम करते हो तो कितनी minutes लगती? 1 liter milk को गरम करने में 5-6 minutes आप अपने तरीके से भी एक्टिविटी कर सकते हो मैंने directly guess करके आपको answer यहाँ पर बताया है second one है failing a bucket यानि कि bucket को पूरा पानी में fill up होने में कितना time लगता है? एक bucket को पूरा complete यहाँ पर वरने में 3-4 minutes sweeping your room आपका जो room होता है वहाँ पर ऐसे जाड़ लगने में कितना time लग सकता है? 8-10 minutes तक लग सकता है 8-10 minutes 8-10 minutes तक लग सकता है activity time in a one minute how many times can you? one minute में आप क्या कर सकते हो? snap your fingers one minute में आपको snap your fingers यानि कैसे चुटकी बजाते हैं तो one minutes में आप कितनी time कर सकते हो? यहाँ पर आप लिखना skip a rope यहाँ पर आपको रसी से कुट सकते हो one minute में कितनी time आप कर सकते हो? 20 time 25 time वह आप यहाँ पर लिखोगे jump up and down आप यहाँ पर कुटते हो जैसे up और down की तरह ऐसे लगते हो jump करते हो तो कितनी time कर सकते हो one minute में वह timer set करके आप यहाँ पर activity कर सकते हो और कोई दूसरी activity यह कैसी हिलो जो यहाँ पर उसका name लिखो और one minute में वह कितनी time कर सकते हो for example में eye blinking बोलती हूँ eyes blinking यानि कि आपको ऐसे खोलना और बंद करना आप एक minute में कितनी time कर सकते हो यहाँ पर आप time को note करके यहाँ पर activity कर सकते हो write more such fun activities in this column ऐसे activities कोई भी आप लेकर यह column में से complete कर सकते हो here is another challenge for you how long can you आपके लिए दूसरा challenge आया है किया आप वह कितने time तक लंबे time तक कर सकते हो speak non stop यानि कि आप पुछ भी ऐसे रोके बीना बोली सकते हो continue आपको बोलना है तो कितने time तक continue बोल सकते हो time आपको यहाँ पर note करना है stand on a one leg आप लोगों को एक leg पर खड़ा होना है और कितने time तक आप खड़े रहते हो time को आपको note करना है sing without a break आपको ऐसे कितने time कितने time तक आप आप सकते हो आप रुके बीना वह आपको time यहाँ पर note करना है तो यह activity आप अपने तरीके से कर सकते हो how long do you take to run a 50 meter rest 50 meter rest आपको दोड़ने के लिए running करने के लिए कितना time लगता है तो वह आप यहाँ पर लिखोगे collect of 50 pebbles from the ground यानि कि pebbles यानि कि conquer जो पत्तर होते हो छोटे छोटे चोटे conquer होते हो 50 pebbles यानि कि collect करने में आप वो ground से कितना time लगता है 1 hour 15 minute 30 minutes जो भी time लगता है वह आप यहाँ पर note down कर सकते हो count 1 to 100 1 to 100 number आपको count करने में कितना time लग सकते हैं तो वह आप अपने तरीके से आप अपने तरीके से कर सकते हो इसलिए मैंना यहाँ पर आंसर नहीं लिखा है तो आप अपने तरीके से यह गेस करके answer भी लिख सकते हो और activity करके भी लिख सकते हो let's look at a clock clock again solve this one the minutes hand starts from a 2 how many minutes will it take to come back to 2 द guard किमिनिट सेंड हे वो टू से स्टार्ट हुआ उसका घूम्ना और वापिस वह तु पर आता है तो उस्को कितना टाम लगता है वह एक बार टू से स्टार्ट रोता है तब उसको 60 मिनीट लगता यानि कि one hour लगते हैं यहां पर मैंने लिखा है 60 minute what happened to the overhand does it also move how long will take to move from one number to the next यह एक number से दूसरे number तक वापिस वही पर पोचने के लिए उसको कितना time लग सकता है और वो क्या move कर सकता है तो yes one hour लगता है to complete आप कौन से activities होती है जो एक घंटे में complete कर सकते हो तो मैंने for example यहां पर लिखा है to cook food आप जो food बनाते हो वह एवासाइद one hour में complete हो सकता है watching a cartoon show cartoon show भी एक घंटे में complete हो जाता होगा to finish homework आप आप आउमक भी one hour में complete हो जाता होगा to play a match आप match भी खेलते होगे cricket या कोई भी तो इसमें भी one hour में complete हो जाता होगा to get ready for a party party में जाने के लिए आप तैयार होते हो तो भी आपको एक घंटा साहद लग जाता होगा तो ऐसे मैंने अपने तरीके से आप अपने तरीके से भी यहां पर दूसरे अक्टिविटी के नेम लिख सकते हो जो बोन आवर में complete होती हो ऐसा हाव लोंग ड़स टेक टूल कुक डिनर अपके घर पे जो सरसाम का डिनर बनता है वह कितने देर तक complete होता है more than hour less than hour यानि कि एक गंटे से पहले ज्यादा या एक गंटे से कम तो वह तो आप अपने तरीके से कर सकते हो ask your father if he can cook as a fast as your mother does आप अपने फादर को पूछो कि वह आपकी मुमी से ज्यादा जल्दी से cook बना फूट बना लेते cooking कर लेते yes तो yes करना no तो no करना आप पूछ कर या अपने तरीके से answer कर सकते हो which games take less than a one hour to finish कौन सी ऐसी गेम है जो आप एक गंटे में complete कर सकते हो for example लुड़ो snake and ladders and cards etc यसे सभी गेम से जो आप one hour में complete कर सकते हो how long does a football match टेक आपको football match कितने time complete कर सकते हो then time duration of a football match is 90 minutes आपको 90 minutes में football match वो complete कर सकते हो तो यह सभी answer जो जो मैंने लिखे वो आप लिख लेना और बाकी सभी वो activity में आप कुद को करके guess लगा के भी आप answer लिख सकते हो thank you